नूट्रिलाइट और प्लांट प्रोटीन खाने के फायदे इसमें 9 आवश्य कमी नू आसद हैं यह शुगर को नियंतरित करता है जैसे कि डायबेटिक पेशिंट को बहुत ग्याडा फेडा होता हाई और अंकर शुगर लेवल कम हो जाता हाई नूट्रिलाइट और प्लांट प्रोटीन एनरिजी को नियंतरित करता है जिससे आपके शरीर में अतिरिक्त एनरजी बन होती रहती है यह मानसिक एकागरता बढ़ाता है जिससे कि आदमी का मन शांत रहता है और वह है सही तरीके से अपने सारे कार्य करता है यह कैलशियम हॉमोन आपके शरीर की विभिन प्रकार की गती वीधियो सहायक है यह इंटी बाडी बनाता है जो कि आपको रोगों से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है यह थकान दूर करता है जिसे हर कोई तिंदुरूस्त और हश्ट-पुष्ट रहता है यह चिड़चिड़ापन द बस्त कर देता है यह बाल जड़ना रोकता है इसके साथ ही बालों को मजबूती प्रदान करता है और बाल जड़ने बंद हो जाते हैं यह लीवर से जहरीले तत्वों को बाहर निकालता है जो कि इसमें पाए जाने वाले एंटियाक्सिडेंट के कारण से संभव हो पाता है और आपके लीवर को मजबूती मिलती है प्रोटीन लीवर एवं किडनी के उतक बनाता है और उनको मजबूती प्रदान करता है यह पाचन प्रिया को सुधारता है जिससे आपका खाना आसानी से पच जाता है और वह आपकी सेहत के लिए अच्छा लगता है यह मसल्स को मज प्रोटीन आस्टियो पॉरूसिस को ठीक करने में मदद करता है और इसके लगातार इस्तेमाल से यह बीमारी जड़ से खत्म हो जाती है। यह डिप्रेशन को कम करता है और आदमी के मस्तिष्ट को ताकत प्रदान करता है जिससे की उसका मस्तिष्ट स्वस्थ रहता है और आदमी शांत्चित रहना शुरू कर देता है। यह याददास्त को बढ़ाता है स्वस्थ शरीर के साथ ही अच्छी स्मरण शक्ती भी बहुत आवश्यक है। आजकल की भागदोर और तनाव भरी जिनगी में चुस्त दुरुस्त दिमाग का होना और भी जरुरी है। प्रोटीन को लुजिन को बनाता है। मास्पेशी उतक में यह एंडोमिशियम के एक प्रमुक खटक के रूप में कार्य करता है। मास्पेशी उतक का एक प्रतिशत से दो प्रतिशत कोलेजन से बना है और मजबूत कंड्रियमांस्पेशियों के वजन का छे प्रतिशत इस से गठित है। जैलेटिन जिसका खाद्य और उद्योग में प्रयोग किया जाता है कोलेजन से व्युत्पन है यह माइग्रेन ठीक करने में मदद करता है अधकपारी या माइग्रेन एक जटल विकार है जिसमें बार-बार मध्यम से गंभीर सिरदर्ध होता है और अक्सर इसके साथ कई स्व ही गठिया मेडिकल साइन्स की जुबान में आर्थराइटिस कहलाती है और प्लांट प्रोटीन हाइपर एक्टिविटी को कम करता है सवेरे की वियस्तता बहुत ठकाव चीज है बे लोग जो सवेरे तैयार होकर भागम भाग कर जल्दी काम पर पनहुचते होंगे और फिर क बॉडी एक्तम फिट और शेप में बनी रहे लेकिन आज के युग में मोटापा बड़ी तेजी के साथ फैल रहा है लोग इसे दूर करने के लिए भूखे तक भी रहते हैं लेकिन भूखे रहने से आपकी इम्यूनिटी कमजोर हो जाती है और यह आपके लिए अच्छा न प्रोटीन को अपनी डाइट में शामिल करके मोटापे को दूर कर सकते हैं प्रोटीन अनिद्रा दूर करता है अनिद्रा यह उन-द्र रोग इन्सॉम्निया में रोगी को पडियाप्त और अटू नीड नहीं आती जिससे रोगी को आवश्यकत अनुसार विश्राम नहीं मिल पाता और स्वास्थे पर बुरा प्रभाव पड़ता है बहुद्धा थोड़ी सी अनिद्रा से रोगी के मन में चिंता उत्पन हो जाती है जिससे रोग और भी बढ़ जाता है यह उतकों की मरम्मत करता है प्रतियक उतक का अपना विशिष्ट कार्य होता है उतकों का निर्मान करते समय कोशिकाएं आपस में एक दूसरे से एक विशेश इंतरा कोशिकी पदार्थ के द्वारा जुरी और संबंधित रहती हैं बहुत से उतक मिलकर शरीर के अंगों जैसे आमाशयक, गुर्दे, यकृत, मस्तिश, कादी का निर्मान करते हैं प्रत्य कंका भी अपना विशिष्ट कार्य होता है यह लाल तथा सफेद रक्त कोशिकाओं को बनाता है रक्त कोशिका जिसे रक्त कनिका भी कहा जाता है रक्त में पाई जाने वाली कोई एक कोशिका है स्तंधारियों में इन कोशिकाओं की मुख्यता तीन श्रेनिया होती है लाल रक्त कोशिका, श्वेत रक्त कोशिका, बिम्बानू, प्रोटीन हादय को मजबूत करता है मध्य में थोड़ी सी बाई़ और स्थित होता है और एक दिन में लगभग एक लाक बार, एवं एक मिनट में साट रिन-नबवे बार धड़कता है यह हर धड़कन के साथ शरीर में रक्त को धकेलता करता है पृदय को पोशन एवं ऑक्सीजन रक्त के द्वारा मिलता है जो कॉरोनरी धमनियों द्वारा प्रदान किया जाता है यह कॉलिस्ट्रॉल नियंतरित रखता है कॉलिस्ट्रॉल या पितसांद्रव मौम जैसा एक पदार्थ होता है दो जो यकृत से उत्पन होता है यह सभी पश्वों और मनुश्यों के कोशिका जिल्ली समेच शरीर के हर भाग में पाया जाता है कॉलिस्ट्रॉल कोशिका जिली का एक महत्वपून भाग है जहां उचित मातरा में पारगम्यता और तरलता स्थापित करने में इसकी आवश्यक्ता होती है यानी की शरीर में सब कुछ प्रोटीन ही करता है इसे रोज 10-40 ग्राम तक ले सकते हैं रोजाल प्लांट प्रोटीन खाये एवं स्वश्ट रहें